आप मेंसे बहुत लोग सोच रहे होंगे कि भाई, Ryzen 3 2200G, 2400G, 3200G या 3400G करीद लेते हैं और उससे हम game and stream दोनों कर पाएंगे बट जब तुम लोग ये दोनों processor खरीदते हो तो उसके बाद you find a lot of problems बहुत सारी दिक्कते आती हैं regarding driver installation, कैसे करें stream, recording कैसे करें and इस तरीके के बहुत सारी issues आते हैं and सबसे basic issue जो इन APU's के साथ मैंने face किया है and कहीं न कहीं I am going to give a shout out to AMD for not doing this properly so AMD भाई तुमको क्या दिक्कत है, तुमने जो अपना Adrenaline 2020 edition दिया है उसके अंदर APU's के अंदर बहुत जगहों पे मैंने जाके कोशिश किये डूनने की but नए 2020 edition में आपको streaming का tab नहीं मिलता है for your APU's that is a very big issue and इस issue का मेरे को अभी तक उपाए नहीं मिला है तभी मेरे को जाना पड़ा इसके पुराने driver version पे जो की है 2019 edition का Adrenaline and उसके अंदर भी directly we don't get the relive का जो tab होता है इसके लिए भी हमको कुछ technique use करना पड़ता है तो अभी इस video में what I am going to show you कि अगर तुम लोग stream करना चाते हो या record करना चाते हो अपने gameplay को on Ryzen 3 2200G तो किस तरीके से आप ये कर सकते हो ताकि आपका जो gaming performance है उस पर सबसे कम effect आए and आप लोग game खेल सको हो सकता है ये जो आप लोग चाते हो streaming जिस level का चाते हो उतना अच्छा नहीं करा पाए but there is possible कि हो सकता है you get somewhat stream देखने लाए and उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि तुम लोग इसी encoder का यानि AMD के drivers का use करो so that कोई भी performance loss तुमको ना हो तो ये वीडियो देखना बहुत important है इस वीडियो के starting में जो मैं तुमको बता रहो मैंने Adeline 2020 edition install किया हुआ है as you can see on the screen and इसके बाद किस तरीके से आप उसको पूरी तरीके से uninstall करोगे किस तरीके से पूराने driver install करोगे and किस तरीके से उस पे वो relief का tab लेके आओगे जो normally आपको नहीं दिखता है अगर आप इन APUs पे driver को install करते हो guys सबसे पहले शुरू करते हैं driver uninstallation के साथ and you can follow the whole video I'll just be along with you and video के final में जब ये खतम हो जाएगा तो हम लोग आएंगे और उसके बाद एक special announcement है वो announcement देखना मत बूलना because उससे तुम लोग को पता चलेगा कि तुम्हारा streaming का सबना पूरा हो सकता है कि नहीं कि तुम्हारा सबस्टाइब झाले पूरा हो सकता है झाल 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 झाल